जय हिंद। पावर सेक्टर इन दिनों अपने बूम पर है और खासकर रिन्यूएबल एनर्जी की चर्चा इन दिनों काफ़ी जोर शोर से सुनाई दे रही है। तो भविष्य में जिस सेक्टर की डिमांड बढ़ने वाली हो, हमें उस सेक्टर की जो दिग्गज कंपनियां होती हैं उन पर नज़र रखना चाहिए। तो इस वीडियो में पावर सेक्टर की दो दिग्गज कंपनियां Tata power और Adani power के बारे में बात करूंगा। आपको बताऊंगा कि अगर आप इन दोनों में इन्वेस्टमेंट करना चाहते हैं तो दोनों में से कौन सी कंपनी ज़्यादा सही है इन्वेस्टमेंट करने के लिए। शुरुआत करते हैं Adani power से। देखिए, Adani power thermal power plant से बिजली पैदा करती है और भारत में जितनी भी बिजली पैदा की जाती है उसमें थर्मल पावर प्लांट की हिस्सेदारी अधिक, मतलब थर्मल पावर प्लांट से जो बिजली बनती है उसकी हिस्सेदारी अधिक है। थर्मल पावर प्लांट से भारत में बासठ परसेंट से अधिक की बिजली पैदा की जाती है। Adani power का मार्केट कैप है अठहत्तर हज़ार चार सौ उनहत्तर करोड़ रुपया और शेयर प्राइस है दो सौ इक्कीस रुपया तथा इसमें प्रमोटर्स की हिस्सेदारी लगभग 75 परसेंट के आसपास है, जबकि इस कंपनी के ऊपर कर्जा है बावन हज़ार सात सौ अड़तालीस करोड़ रुपए का। हालांकि फिर भी यह company quarter to quarter profit making रही है। अब बात करते हैं Tata power की। तो देखिए दोस्तों, Tata power thermal power plant, hydrocarbon और रिन्यूएबल एनर्जी तीनों सेक्टर में काम करती है और इन तीनों सेक्टर से जो बिजली बनाती है उसकी क्षमता है बारह हज़ार आठ सौ आठ मेगावाट, यानी कि Adani power से कहीं अधिक बिजली यह कंपनी बनाती है। इसका मार्केट कैप है अठहत्तर हज़ार चार सौ तीस करोड़ रुपया, यानी कि मार्केट कैप की तुलना में देखें तो दोनों कंपनियों का वैल्यूएशन लगभग सेम है। शेयर प्राइस है दो सौ अठहत्तर रुपया। शेयर प्राइस Adani power से इसका थोड़ा अधिक है। अब इसमें अगर प्रमोटर्स की होल्डिंग की बात करें तो Tata power में प्रमोटर्स की होल्डिंग छियासी पॉइंट आठ छः परसेंट के आसपास है, यानी कि Adani power से थोड़ा कम। ये अलग बात है कि Tata power में एफ I I और डी I वालों की हिस्सेदारी भी Adani power से अधिक है। इसके ऊपर अगर कर्जे की बात करें तो Tata power पर कर्जा है उनचास हज़ार साठ करोड़ रुपया, यानी कि Adani power से बहुत कम इस कंपनी के ऊपर कर्जा है और यह कंपनी भी quarter to quarter profit making रही है। अब अगर ओवरऑल बात करें, हमें इन दोनों कंपनियों में से चुनना हो तो हम किसे चुनेंगे? तो देखिए, अगर शेयर प्राइस के हिसाब से बात करें तो आप Adani power को चुन सकते हैं। Adani power का शेयर प्राइस काफ़ी कम है। लेकिन अगर रिटर्न ऑन इक्विटी की बात करें कि आप जो पैसा इन कंपनियों में इन्वेस्टमेंट कर रहे हैं उस पर सबसे ज़्यादा रिटर्न साल भर में आपको किस कंपनी में मिलेगा, तो आप Tata power को चुन सकते हैं। और Tata power में कर्जा भी Adani power से काफ़ी कम है। लेकिन अगर ओवरऑल बात करें इन दोनों कंपनियों में बेहतर कौन है, तो मेरा ख्याल है कि आप Tata power को चुन लीजिए, क्योंकि हमने बात की थी पावर सेक्टर का और आज के समय में पावर सेक्टर का मतलब है रिन्यूएबल एनर्जी, जबकि Adani power रिन्यूएबल एनर्जी के सेक्टर में काम नहीं करता। वह सिर्फ थर्मल पावर प्लांट यानी कि कोयले से जो बिजली बनती है इस सेक्टर से काम करता है और कोयले से जो बिजली बनती है उसमें प्रदूषण बहुत अधिक होता है और सरकार भी आजकल कोयले से बिजली बनाने को लेकर कम जबकि रिन्यूएबल एनर्जी की तरफ ज़्यादा ध्यान दे रही है। तो मेरा ख्याल है Tata power इस मामले में बेहतर है। हालांकि Adani ग्रुप भी ग्रीन एनर्जी के सेक्टर में काम करता है, लेकिन उसके लिए Adani ग्रुप ने एक अलग कंपनी बनाई हुई है जिसका नाम है Adani ग्रीन और Adani इंडस्ट्रीज लिमिटेड। इसलिए सरकार भी रिन्यूएबल एनर्जी की तरफ ज़्यादा ध्यान दे रही है और Tata power में ये गुण है, Tata power thermal power plant के अलावा रिन्यूएबल एनर्जी के सेक्टर में भी काम करता है, यानी कि green energy, wind turbine, solar power से भी बिजली बनाने का काम करता है। तो इस हिसाब से अगर देखें तो Tata power काफ़ी बेहतर है, आप Tata power को चुन सकते हैं। और इसके अलावा Tata power में रिटर्न ऑन इक्विटी भी Adani power से अधिक है। उम्मीद करता हूँ यह मेरा छोटा सा प्रयास है बताने के लिए कि दोनों कंपनियों में कौन बेहतर है, आपको समझ में आया होगा। अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो इसे लाइक कर सकते हैं। अगर मन में कोई सवाल है, कोई कन्फ्यूजन है तो आप हमसे comment में पूछ सकते हैं। पर्सनली मुझसे जुड़कर बातें करना चाहते हैं तो मुझे इंस्टाग्राम पर फॉलो कर सकते हैं। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद, शुक्रिया।